हलो फ्रेंज, मैं मिनाक्षी, वेलकम बैक टू आवर ट्रेमलन चानल आज है अक्षय तृतिया, बेंगॉलीज हर साल इस दिन पे लक्षमी जी और गनपती बपा का पूजा करते है और बहुत सरे ज्वेलेरी शॉप में भी पूजा होता है लेकिन इस साल ये सब पॉसिबल नहीं हुआ है फिर भी आमार शौकोल बांगली बंदुदे रॉक्षय तृतियार अनिक शुबेच्छा होप करती हो अगले साल फिर से हम लोग धूमधाम से इस दिन को मनाएंगे इसी होप के साथ आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं आज बात करूंगी इस बहुत खुबसूरत सी फ्लावरिंग प्लांट के बारे में मुझे पता है मेरे कही सारे फ्रेंड्स को इसका नाम पता है लेकिन फिर भी मैं बता ही देती हूँ ये है गार्डेनिया जिसको गंधराज कहते है और नाम से ही पता चलता है इसका जो सुगंध है वो बहुत ही अच्छा होता है और ये जो प्लांट है ये बहुत ही easy to grow है और cutting से भी बहुत असानी से grow हो जाता है और बहुत easy to grow, easy to care है तो चलिए थोड़ा बहुत care के बारे में भी अभी बात कर लेते है पहले बात कर लेते हैं इसके light requirement के बारे में वैसे कहा तो जाता है ये direct sunlight में बहुत अच्छे से grow होता है लेकिन मुझे लगता है बहुत ज़्यादा धूप में रखने से इसका जो पत्ते है वो पिला पर जाता है सुख जाता है और गिर जाता है तो प्लांट उतना healthy नहीं रहता है तो इसलिए पार्शियल शेर में ये अच्छे से grow होता है सुख का 3 या 4 घंटे का sunlight इसके लिए enough है क्योंकि बहुत ज़्यादा शेरी एरिया में रखने से इसका जो बर्श है वो नहीं produce होगा फ्लावरिंग नहीं कर पाएगा तो इसलिए सुख का 3 या 4 घंटे का sunlight इसके लिए enough होता है और अगर वाटरिंग की बात करें तो ओवर वाटरिंग की वज़े से भी प्लांट खराब हो सकता है ये मेरा experience है पिछले साल का ओवर वाटरिंग से इसका सभी पत्ते गिर जाता है पीला पर जाता है और बर्श ज वेल्रें सॉयल में लगाना है तो इसलिए गार्डें सॉयल के साथ थोड़ा सा नीम खली थोड़ा सा वर्मी कमपोस्ट काउडंग और मैं सैंड यूस की है और यह देखिए यह जो पुराने फ्लावर है इसको इस तरह से कट कर देना है इसको कहते है पिंचिंग यह करने से नए नए बर्ड्स प्रोडूस होगा और फ्लावरिंग अच्छे से होगा तो जदए से ज़्यादा फ्लावर पाने के लिए यह करना बहुत ही ज़रूरी है और मैं महिने में दो बार इसमें कभी-कभी वर्मी कमपोस्ट कभी-कभी मैं जो किचेन वेस्ट का जो कमपोस्ट होता है वो कभी master cake का liquid fertilizer के सब डाल देती हूं और महिने में मैं एक बार या दो बार इसमें neem oil भी spray कर देती हूं तो कोई disease तो अभी तक मैंने नहीं देखा है यह plant cutting से बहुत easily grow हो जाता है अगर किसी के पास यह plant नहीं है कहीं से भी अगर एक cutting मिल जाए तो उसको ले आए और मिट्टी में लगा दीजिए और अगर आप चाते हैं तो थोड़ा सा कोकोपीट और मिट्टी मिलाके या थोड़ा सा सैंड और मिट्टी मिलाके भी लगा सकते हैं बहुत easily यह survive कर जाएगा तो आज का वीडियो आप सब को कैसे लगा यह मुझे प्लीज कॉमेंट करके बताईएगा अगर वीडियो पसंद आए तो इसको like कीजिएगा comment कीजिए तो आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं नए कोई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई हापी गॉर्डिनिंग